चुडेल की पायल कहीं दूर सूरजगर नाम का एक गाउ था उस गाउ में रामू नाम का एक किसान रहता था एक बार रामू अपनी पदनी रीमा के साथ अपने खेतों से काम करके घर वापस लोट रहा होता है दिन धल गया होता है इसलिए रामू और रीमा जल्दी जल्दी चलते हुए घर की तरफ जाने लगते है तब ही रामू को अपने पीचे से चंचन की आवाज सनाई देती है रामू जैसे भी पीचे मुर कर देखता है तो आवाज आनी बंध हो जाती है रामू को लगता है कि ये आवाज रीमा के पायलों की है इसलिए वो रीमा से कहता है अरे रीमा मैंने तुम से कितनी बार कहा है कि खेतों में काम करने आने से पहले अपनी पायल उतार दिया करो लेकिन तुम हो कि हर वक्त इने पहनी ही रहती हो अजी आपको तो पता है ना कि मुझे पायल पेनना कित्ता अच्छा रखता है और वैसे भी ये पायल मुझे मेरी मा ने दी है मैं नहीं उतारने वाली इसे कह देती हूँ अरे भागिवान समझा करो रात बहुत हो गई है और रात के समय इस रास्ते पर चोर लुटेरे घूमते रहते हैं कहीं उन्हें तुम्हारे पायलो की आवाज आ गई ना तो वो तुम्हारी इन पायलो के साथ साथ सारे गहने भी लूट कर ले जाएंगे समझी अरे हाँ जी आप सही कह रहे हो मैं नहीं चाती की मेरे गहने चोरी हो मैं अभी अपनी पायल उतार कर अपने थैले में रख लेती हूँ रीमा अपनी पायल निकाल कर अपने थैले में रख लेती है फिर दोनों अपने रास्ते चलने लगते हैं थोड़ी दूर जाते ही रामू को फिर से चंचन की अवाज आने लगती है अरे रीमा तुमने तो अपनी पायल उतार ली है फिर ये चंचन की अवाज कहां से आ रही है लगता है कोई हमारा पीछा कर रहा है अजी ये आप क्या बोल रहे है मुझे तो कोई आवाज नहीं आ रही और देखिये पीछे तो कोई भी नहीं है शायद ये आपका वहम होगा हाँ रीमा शायद तुम ठीक कह रही हो मैं भी पता नहीं क्या-क्या सोचने लगा था ये बोल कर दोनों आगे बढ़ने लगते हैं तभी रीमा को भी अपने पीछे से पायलों की आवाज आती है रीमा जब पीछे मुर कर देखती है तो उसे सड़क पर पायल पड़ी हुई दिखाई देती है अजी देखिये तो ये सड़क पर किसकी पायल पड़ी हुई है अरे ये पायल تو सोने की लग रही है सुनिये जी यहां तो कोई नहीं है ऐसा करते हैं हम इसे उठा लेते हैं ये सोने की पायल देखकर तो मेरी सहेलियन जल बुन जाएंगी ये कहकर रीमा जल्दी से पायल को उठाकर अपने थेले में रख लेती है फिर दोनों अपने घर चले जाते हैं घर आकर रीमा पायल को अपनी तेजोरी में रख देती है और सोने चली जाती है फिर आधी रात होने पर रीमा और रामु अपने बैट पर सो रहे होते हैं तब ही पूरे घर में पायलों की आवाज आने लगती है रीमा की अचानक नीन खुल जाती है रीमा पायल की अवाज सुनकर डड़ जाती है वो रामु को उठाने की कोशिश करती है अरे सुनिये जी लगता है घर पर कोई घुसाया है मुझे पायल की अवाज आ रही है अरे रीमा सारे खड़ की दर्वाजे तो बंद है रेख सब्सक् किसे रहे हैं रही है। भाकतीयों रसोई घर में जाती है। रसोई घर की हाला देखका रीमा के होश ओड़ जाते है रसोई घर का सारा समान भिखरा होता है और पूरे कमरे में गंदी बत्बू फैली होती है ये भगवान मेरे घर का ये हाल किस ने किया होगा तब ही रीमा पर रसोई की छसे खून की बून टपकती है रीमा जैसे ही उपर देखती है उसे छस से लटकती है एक भयानक चुड़ेल नजर आती है रीमा ये सब देखकर बहुत डर जाती है और भागती हुई सीधा रामू के पास जाती है अरे चुडल, चुडल सुनिये जी, जल्दी उठिये हमारी घर में खहानक चुडल है उठिये जल्दी उठिये अरे रीमा तुम फिर आ गई लगता है तुम मुझे सोने नहीं दोगी चल Pack 2 का है तुमारी चुडल रामू और रीमा जैसे ही कमरे के बाहर आते हैं सारा समान वापस अपनी जगा पर आ गया होता है ये देखकर रीमा चौक जाती है वो रामू को रसोई में ले जाती है रसोई का समान भी अपनी जगा पर होता है और चुड़ैल भी वहाँ से गायब हो जाती है देखो रीमा यहां कोई भी नहीं है और सारा सामान भी अपनी जगा पर है शायद तुम कुछ जादे ही सोचने लगी हो तुम्हारी तबिया ठीक नहीं लग रही चलो थोड़ा चलके तुम आराम कर लो रामू रीमा को लेकर कमरे में जाने ही वाला होता है तब ही चुड़ैल रामू के सामने आ जाती है रामू और रीमा दोनों खबरा आ जाते हैं और डर के मारे कापने लगते हैं दोनों बचाओ बचाओ चिलाते हूँ सीधा बाहर की तरह भागते हैं बचाओ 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 उनकी आवाज सुनकर कुछ गाउं वाले वहां आ जाते हैं अरे क्या हुआ रामू भाई आईसन जल्दबाजी में कहां भाग रहे हो कोने चोड आको घुसाया क्या घर में अरे बिर्जु भाई चोड नहीं हमारे घर में एक भ्यानेक चुलैल घुसायी है उसने हम पर हमला भी कर दिया था वो तो अच्छा हुआ के हम लोग बचके निकल गए वरना पदा नी वो चुलैल हमारा क्या करती भाई रामू की बास सुनकर सभी लोग घबरा जाते हैं तुम फिकर मत करो मैं अभी जाकर तांत्रिक बाबा को बुला के लाता हूँ अब वो ही हमें इस चुलैल से बचा सकते हैं बिर्जु भाग कर तांत्रिक बाबा के पास जाता है और अपने साथ बुला कर वापस गाउं में ले आता है बाबा हमें बचाईए एक चुड़ेल हमारे पीछे पढ़ गई है बाबा उसने हमारे घर पर गबजा कर लिया है अब आप हमारी मदद कर सकते है बाबा हमारी मदद कीजिए बेटा तुझे फिक्र करने की कोई जरुवत नहीं है वो चुड़ेल जो कोई भी है मेरी तंत्र विद्या के आगे वो टिक नहीं पाईगी तुम सब यहीं रुकना मैं अभी अंदर जाकर उसको भस्म कर देता हूँ तंत्रिक बाबा घर के अंदर चले जाते हैं और दर्वाजा अंदर से बंद कर देते हैं अरे ओ मूर चुड़ेल कहा है तू सामने आ मेरे चल्दी से बाबा की आवाज सुनका चुड़ेल सामने आ जाती है अरे गुलाम चुडैल आ गई तू बहुत खूब तूने इन लोग को बहुत ज़्यादा ड्रा दिया है मुझे तुछ से यही उमीद थी मैं तुछ से बहुत खुश हूँ बस इसी तरह मेरे लिए लोग को ड्राने का काम करती जा फिर देखना मैं इन गाओं वालों से पैसा एट कर इस गाओं का सबसे अमीराद भी बन जाओंगा चुडैल रामू के घर के सारे पैसे और जेवर लाकर बाबा को दे देती है फिर बाबा न रुपेयों को अपने थेले में रख लेता है सुन चुडैल अब मैं यहां से जा रहा हूँ तू यहां से निकल कर पुराने खंडर पे आ जाना भिर मैं तुझे अपने अगले शिकार का पता बताऊंगा चल अब जल्दी से यहां से निकल जा और हां वो सोने की पायल तू मुझको दे दे और मैं ने उस चुडैल को इसी पायल में कैद कर लिया है अब तुम सब सुरक्षित हो अब मैं यहां से चलता हूँ सभी लोग बाबा को धन्यवात करते हैं फिर बाबा वहां से चला जाता है तभी रामू देखता है कि सोने की पायल जमीन पर गिरी हुई है अरे ये क्या बाबा ने तो भूतिया पायल यहीं किरा दी है अरे रामू भाई हमें जल्दी से पायल उन तक पहुचा नहीं होगी नहीं तो चुडैल उग वापस भर से आ जाएगी फिर रामू और बिर्जु कुछ गाउवालों के साथ पायल को लेकर जल्दी से बाबा के खंडर में जाते हैं बाबा खंडर में चुडैल से बाते कर रहा होता है सभी लोग चुपकर बाबा की बाते सुनने लगते हैं अरे तांत्रेक मैंने तेरा क्या बिगाड़ा है तू मुझे छोड क्यों नहीं देता तू आखिर कब तक मुझसे इन बोले गाउं वालों को डराने का काम करवाता रहेगा मुझे ये सब अच्छा नहीं लगता तू मुझे आजाद क्यों नहीं कर देता आरे चुपकर चुड़ाल मैं तुझे ऐसी थोड़ी ना छोड़ दूगा जब तक तू मुझे आमीर नहीं बना देती मैं तुझे कहीं जाने नहीं दूँगा समझ गई? अब मैं तुझे पायल देता हूँ उसे ले और अपने काम पर लग जा सभी लोगों को तांत्रिक बाबा की असलियत पता चल जाती है अच्छा, तो ये बात है ये चुड़ैल तांत्रिक की गुलाम है और तांत्रिक इसकी मदद से गाउवालों को लूटने का काम करता है सुनो साथियों, हमें इस तांत्रिक को सबक सिखाना ही होगा फिर सभी लोग लाठी और डंडे के साथ बाबा के खंडर में खुचाते है और उसे घेड लेते है बाबा, हमें तुम्हारे कारनामों के बारे में पता चल चुका है अब तुम हमसे बचकर भाग नहीं सकते तांत्रिक गाउवालों को देखर वहां से भागने लगता है तब ही चुड़ैल उसे पकड़ लेती है चुडैल तांत्रिक को मारने वाली ही होती है तब ही तांत्रिक अपनी चान की भीग मागने लगता है हम इस तांत्रिक को पुलिस के हवाले कर देते हैं और पुलिस ही तांत्रिक को सजा देगी और फिर ये तांत्रिक उसके बाद दुबारा ऐसी गलती नहीं करेगा चुड़ेल रामू की बात मान लेती है और तांत्रिक को छोड़कर वहां से चली जाती है तांत्रिक सारे गाउं वालों का चुराया हुआ रुपया उन्हें वापस कर देता है और वो खुद पुलिस के हवाले हो जाता है भूत या गन्ना रस वाला रामू का खेत में इस बार बहुत ही अच्छे गन्ने की फतल हुई थी इसलिए रामू ने इस बार गन्ने की रस की दुकान अपने खेत के सामने लगाई रामो बिल्कुल ताजे गन्ने से रस निकाल कर अपने ग्राहकों को देता जिसके कारण कुछी दिनों में दूर दूर तक उसके गन्ने के रस की चर्चा होने लगी और लोग उसकी दुकान पर आने लगे गन्ना रस तुम भी पी लो रे, गन्ना रस ले लो रे, ले लो रे, गन्ना रस ले लो रे अरे रामो भाई, एक गलास गन्ने का रस देना तो जब तक दिन में एक बर तुमरी दुकान का गन्ना का रस न पी ले, तब तक शरीर हमारा तरो ताजा होता ही नहीं है तुम्हारे गन्य के रस का तो भाई मज़ा ही अलग है एरे लोना भाई तुम्हारे लिए ही तो दुकान खोली है अब ही हम तुमको रसीले गन्य का रस पिलाते है इसी तरह एक के बाद एक रामू की दुकान में लोगों की लाइन लगी रहती ये सब रामू के बाजू के खेत वाला बिर्जू देख रहा था कि कैसे दिन दुगनी राज चौपनी रामू तरक्की कर रहा है अब तो बिर्जू को जलन होने लगी थी ये रामू आ तो गाना गागा के नोट चाप रहा है फिर भगवान लागत है ये गाउ में हम ही भिखारी रह जाएंगे सबी लोग तरक्की कर रहा है सिर्फ हमों चोड़के अरे थोड़ी क्रपा हमों पर भी कर दो भगवान फिर बिर्जू भी अपने खेत के सामने गन्ने की रस की दुकान लगा लेता है लेकिन बिर्जू की दुकान में रोज दो चारी ग्राहक आते है और रामू की दुकान में ग्राहकों की लाइन लगी होती है हमने तो समझी नियाद है कि आखिर ये रामू की दुकान में इतने ग्राहक काहे आत है लगता है ये रामू कोनो टोटका करत है यह ससुना तो बहुत थुदक रहा है यह का कचु करना ही पड़ेगा बहुत नाश-नाश के गाना गारा है हम ऐसी चाल चलेंगे कि तुम्हारे तोते लाल हो जाएंगे तब ही रामू का फोन बचता है अलो अरे कौन बोला तो भाई हाँ भाई हो जाएगा हो जाएगा बिल्कुल एक ट्रक का हम दूई लाख रुपे लेंगे फोन पर रामू को शहर से गन्ये के लिए एक बहुत बड़ा ओडर मिलता है रामू ये ओडर पाकर बेहत खुश हो जाता है अरे बहुत बहुत धन्यवाद भगवान आपका हमरी तो जिंद्गी ही बदल गई अरे बिर्जु भाई तनिक सुनो हमको शहर से बहुत बड़ा ओडर मिला है अगर ऐसे ही दो चार और ओडर मिल जाए तो हम तो माला माल हो जाएंगे रामू बेहती खुशी से बिर्जु को बताता है अहां वो तो हम सुन रहे है अरे रामू भाई ज्यादा मत उलो का है ना कभी कभी ज्यादा खुशी पच्टी नहीं है कहीं ऐसा ना हो खुशी दुख में बदल जाए अर काहे होगा ऐसा हम मेहनत करके कमात है भाई कौनों चोरी चकारी थोड़ी ना करत है ना ही कौनों को नुकसान पहुचा थे तो कहे हमारों नुकसान होगा अरे तम देखते जा भाईया हम बहुत मेहनत करेंगे और इतना पैसा कमाएंगे इतना पैसा कमाएंगे कि एक दिन अपने परिवार वालों को सारी सुक सुविथा दे पाएंगे अच्छे चलो भाईया, हम चलत हैं, हमका एक खुश खबरी अपने घर वालों को देनी है अब तो बिड्जू के जलन का ठिकाना ही नहीं था हे उपर वाले, तुम ऐसे ही देखते रहोगे या फिर कुछ करोगे भी कासे फ्री में ही प्रसाद पेलते रहोगे लागत है, हम तो प्रसाद चढ़ा चढ़ा के कंगाल हो जाएंगे दूसरे दिन सुबा खेत में आकर रामो ट्रक में गन्ने भरने लगता है जलन में आकर बिर्जू रामो को नुकसान पहुचाने के लिए एक तरकीब लगाता है जब रामो ट्रक में गन्ने भर रहा होता है उस समय बिर्जू रास्ते में आगे जाकर सडक में बहुत सारे नुकीले पत्थर, काच और कीले डाल देता है ताकि रामो की गाड़ी का बैलेंस विगर जाए और सारे गन्ने गिर जाए आप देख बेटा, कईसे हम तोहार जिन्द की जण्ड करते हैं फिर बिर्जू वहां से वापस आ जाता है कुछ देर के बाद रामो उस रास्ते में अपना ट्रक लेकर जाता है यूही चला चल रहा ही, कितनी हसीन है दुनिया फिर जैसे ही रामो की ट्रक का चक्का उन नुकीली चीजों पर पड़ता है गाड़ी का बैलेंस बिगर जाता है और गाड़ी पलट जाती है जिससे रामो की गन्ने तो बरबाद हो ही जाते हैं उसके साथ साथ रामो की भी मौत हो जाती है फिर उसकी आत्मा इधर उधर भटकने लगती है भटकते भटकते रामो की आत्मा वहां पहुँच जाती है जहां बिर्जु और गाउ का एक दूसरा आदमी बात कर रहे थे उस असुरा रामू बहुत इत्रा इत्रा के गाना गारा था उपर वाला जब भी देता देता छपर फाड के हैं हम उनके साथ ऐसी चाल चले हैं कि आप उठ खोदी फट जाएगा अरे ऐसा का करती है भाई जरा हमको तो बताओ फिर बिर्जू रास्ते में नुकीली चीजे फेकने वाली बात गाओ के उस आदमी को बताता है बिर्जू की सारी बाते रामू की आत्मा भी सुन रही होती है ये सारी बाते सुनने के बाद रामू की आत्मा को बेहत खुस्सा आता है और उसकी आत्मा एक खुंखार दानब में बदल जाती है बहुत होश्यार बनत है ना देख अब हम तुम्रा काहाल करते हैं रामू की दुकान ना होने के कारण अब तो बिर्जू के वारे नियारे हो गए थे बिर्जू की दुकान तो चल पड़ी थी अब रामू के सारे ग्राहक बिर्जू की दुकान में आने लगे थे बिर्जू रामू को बरबाद करके बेहत खुश था लेकिन बिर्जू की ये खुशी जाता दिन तक टिक नहीं पाई धीरे धीरे सब कुछ बदलने लगा कभी बिर्जू के खेत के बहुत सारे गन्ने गायब हो जाते तो कभी उसके रस निकालने की मशीन खराब हो जाती तो कभी ताजा-ताजा गन्ने का रस सर जाता जिसके कारण अब बिर्जू की कमाई बंधी हो गई थी उसकी हालत बहुत खस्ता होती जा रही थी अरे ही का हुई कवारे हमरा तो पूरा धंदा ही चौपट हो गया अरे किसकी काली निजर लगी हमरे धंदे पर अगर ऐसा ही चलता रहा तो भाई हम तो सड़क पर आ जाएंगे है भगवान कुछ तो कृपा करो हम पर का से का हुई कवार देखते ही देखते तब ही दिन में राज जैसा महल हो जाता है और बेहदी डरावनी हसने की आवाज चारो और गूंजने लगती है बिर्जु के खेत के गन्ने हवा में उड़ने लगते हैं आस्मान से बारिश बरसने लगती है तब ही रामू की आत्मा वहां पर आ जाती है अरे अरे इस सब का हो रहा है ए भगवान हमका बचा लो भले हमरा धंदा ठप कर दो लेकिन ऐसा मत डराओ अरे भाण में जाए इगन्ना और रूका रस अरे भाग रहे बिर्जु अपनी जान बचा बाग यहां तक भागो के बिर्जु धोका और पाफ करने वाले लोगों पर भगवान कभी भी क्रिपा नहीं करते बिर्जु बहुत डर जाता है और उसकी आवाज हक लाने लगती है तुम कौन भाई हमने तो किसी का कुछ नहीं बिगाड़ा है अरे हम तो बहुत सीधे आदमी है भाई हम रामू की आत्मा है और वो का कहा तुमने तुमने किसी का कचुना बिगाड़ा है अरे तुमने तो हमरे बीवी और बच्चे का पूरा चीवनी पर बात कर दिया तो मेरी जलन और इर्शा के कारण हमरी जान चली गई आज हमरे बीवी और बच्चे दर दर की ठोकरे खा रहे है दाने दाने के लिए तड़प रहे हैं वो और फीक मांगने की नौबत आ गई है हम को माफ करतो रामू हमने कभी नहीं सोचाता कि हम जो करने जा रहे हैं उससे तुम्हारी माफ हो जाएगी अरे हम तो सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा नुकसान करना चाहते थे ताकि हम तुमसे आगे बढ़ पाएं और ज्यादा पैसा कमा पाएं अरे हम क्या तुमको तो भगवान भी माफ नहीं करेंगे जो आदमी अपने मन में दूसरों के लिए जलन की भावना रखते हैं अंत में उनका जीवन परबाद हो जाता है तुमने तो सुनाई होगा ना जो दूसरों के लिए गढ़धक होता है वो खुद उस गढ़धे में गिर जाता है अरे दूसरों का नुकसान करके गलत तरीके से पैसे कमाने वालों की हगवान कभी मदद नहीं करते हैं अगर तुमको ज्यादा पैसा कमाना था तो तुम भी हमारी तरह इमानदारी से महनत करते हैं तुम भी पैसे कमाते उसके साथ हमारे बीवी बच्चों की आर्थिक मदद करनी होगी ताकि उन्हें कौनों तरह की कोई तकलीफ ना हो अगर तुमने ऐसा नहीं किया तो हम तुमको मार देंगे अरे हम तुम सवादा करते हैं भाई हम तुमरे घरवालों की देखभाल जीवन भर करेंगे सची एक बात हमेशा याद रखना बिर्जू गलत तरीके से कभी पैसा नहीं कमाया जा सकता जो आदमी पैसा कमाने के लिए गलत तरीका चुनत है भू की सफलता कुछ समय के लिए होती है और हाँ यी भी याद रखना दूसरों से जलन और इर्शा करने वाले लोग अपने जीवन में कभी आगे नहीं पढ़ सकार इसलिए शौटकट में ना ही इमानदारी से मेहनत करने पा फरोसा कर हाँ मज़ा आया ना कहानी देखे जल्दी से हमारी वीडियो को लाइक करो शेयर करो और इसी और कहानी देखनी है तो चैनल को सब्सक्राइब करो और हाँ खंटी को दवा देना मिलते हैं एक और कहानी के संग ख्याल रखना